हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। दोस्तों, आज मैं कुछ पौधों के बारे में आपको जानकारी बताऊंगा। ये देख सकते हैं, इसकी पत्ती लंबी लंबी है। ये दोस्तों Jamun ka paudha है। अभी बहुत छोटा है, अभी ये चार से पाँच महीने हुआ है इसको लगाए, लेकिन इसकी ग्रोथ ज़्यादा नहीं हुई है। और देखिए हमने कितने पौधे लगाए हैं। ये देखिए, ये इमली का पौधा है और ये नींबू का। ये देखिए नींबू की पत्ती गोल होती है, ये देखिए इसकी गोल है। ये नींबू का पौधा है। और देख सकते हैं ये नींबू, ये Jamun ka paudha है। ये Jamun की पत्ती ऐसी होती है। दोस्तों, जैसा कि मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये सभी पौधे मेरे द्वारा लगाए गए हैं। तो यहाँ पर कुछ ज़मीन khali padi थी और कच्ची थी, तो हमने सोचा क्यों ना इसमें कुछ पौधे लगा दिए जाएं। और दोस्तों ये आम का लगाया हूँ, ये देखिए ये aam ka paudha. और दोस्तों ये papite का है, ये देख सकते हैं आप। ये सभी पौधे मेरे द्वारा लगाए गए हैं। और जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, ये आम के पौधे की पत्ती जो है हरे रंग की है। ये दोस्तों हरा रंग जो होता है ये क्लोरोफिल के कारण होता है। क्लोरोफिल के कारण पत्तियों का रंग हरा होता है। और दोस्तों देख सकते हैं ये खाली जमीन जगह पड़ी थी, तो यहाँ हमने ये सब पौधे लगा दिए हैं, जिससे कि थोड़ा हरा भरा रहे और ये मिट्टी का कटान भी ना हो। बारिश की वजह से देख रहे हैं मिट्टी कट ही चुकी है, तो मिट्टी को कटान से बचाने के लिए भी पेड़ पौधों का इस्तेमाल किया जा सकता है। ये देखिए ये Jamun का है। तो दोस्तों हमारे जीवन में पौधों का बहुत बड़ा महत्व है। जैसा कि आप देख सकते हैं, पौधे जो होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड अवशोषित करते हैं और ऑक्सीजन बाहर निकालते हैं। तो इस प्रकार से का, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ साथ जो हमारे वातावरण में जहरीली गैस होती है, जैसे सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड, ये दोस्तों जहरीली गैस होती है जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। तो इन जहरीली गैसों को पेड़ पौधों के द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है और जो वायु में धूल और कण धुआं रहते हैं वो सब ये पेड़ पौधे अवशोषित कर लेते हैं और वातावरण को शुद्ध बनाते हैं। तो दोस्तों आप आपके पास भी इस प्रकार की कोई थोड़ी बहुत जगह khali padi हो तो आप उसमें कोई पौधे ज़रूर लगाएं।
पौधा लगाना बहुत ही अच्छी बात है। और इधर मैं कुछ पौधे दिखा रहा हूँ, ये मुझे मालूम नहीं किस चीज़ का है, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये देखिए, ये किस चीज़ का पौधा है <clears throat> मुझे मालूम नहीं, लेकिन यदि आपको मालूम हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये देखिए, मुझे अंदाज़ा नहीं लग रहा है, एक पौधा और है, ये देखिए, ये ये मुझे पता नहीं चल पा रहा किस चीज़ का, मुझे ऐसा लग रहा है ये बरगद का तो नहीं है। तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताएं और इसके बारे में बताएं, ये वाले पौधे के बारे में, ये किस चीज़ का है, इसके बारे में मुझे बताएं कमेंट में, ये किस चीज़ का पौधा है। तो दोस्तों, जैसा कि हम लोगों के लिए भोजन आवश्यक होता है, वैसे जो पौधे होते हैं वो अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा बनाते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से तात्पर्य है कि जो सूर्य की रोशनी होती है उससे प्रकाश संश्लेषण करके अपना उत्सर्जन करते हैं, अपना खाना पीना उसी से ये लोग अपना बनाते हैं। तो सूर्य की रोशनी इनके लिए बहुत ज़रूरी है। आप देख सकते हैं ऊपर खुला है, तो यहाँ सूर्य की दिन में धूप आ जाती है तो ये पौधों को मिल जाती है, इस वजह से ये देखिए हरे भरे हैं। यदि यहाँ सूर्य की रोशनी नहीं आएगी दोस्तों ये मुरझा जाएंगे, ख़राब हो जाएंगे। तो पेड़ पौधों के लिए धूप भी बहुत ज़रूरी होता है, जिस प्रकार से हमारे लिए धूप ज़रूरी है। दोस्तों ये देखिए, एक jamun का paudha यहाँ पे भी है, ये देखिए। तो इस प्रकार से हमने बहुत से पौधे लगाए हैं यहाँ पे, ये सब हमारे लगाया हुआ है। और दोस्तों ये इमली का है, ये देखिए, ये इमली का paudha है। इमली का paudha देख लीजिए, ऐसा होता है। तो दोस्तों आप पेड़ पौधे ज़रूर लगाएं अपने जीवन में, क्योंकि ये पेड़ पौधे हमें ऑक्सीजन के साथ साथ छाया भी देते हैं। यदि ये बड़े हो जाएंगे तो हमें छाया देंगे और गर्मी में राहत देंगे। तो पेड़ पौधे दोस्तों हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं। ये देखिए, ये हमने लगाया है ऐसे। हेलो दोस्तों, papite ke paudhe को लगाने के लिए आप सिंपली क्या करिए कि papite के अंदर जो बिया रहता है उसको ले जाके छेड़ दीजिए, उसको सुखाने की जरूरत नहीं है, सही ताज़ा ही छेड़ दीजिए, वो अपने आप निकल आएगा। इसी प्रकार से आम का भी पेड़ हमने लगाया था, गुठली, बस गुठली गाड़ दिया था, ये paudha अपने आप हुआ आया है। तो इस प्रकार दोस्तों आप भी पेड़ पौधे लगाइए, बहुत अच्छी बात है। और कोई जानकारी चाहिए पेड़ पौधे के बारे में तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।